हेलो दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाने वाला है किस तरह से आप लोग एक image यानी फोटो से text को किस तरह से copy कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों नॉर्मली क्या होता है दोस्तों, पीडीएफ में जो text होते हैं इसको हम क्या कर सकते हैं, copy कर सकते हैं, लेकिन image में जो photo में जो text होते हैं इसको हम लोग copy नहीं कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों photo में जो text है इसको भी copy करने का एक तरीका है, वो तरीका आज आप लोगों को सिखाने वाले हैं, ठीक है। तो किस तरह से आप लोग image में जो text है इसको किस तरह से आप लोग copy कर सकते हैं इसके बारे में सिखाने वाले हैं। पहले आप लोग एक यहाँ पे पीडीएफ को देख लीजिए, मैं आप लोगों को समझाने के लिए मैं एक पीडीएफ ओपन कर लेते हैं यहाँ से। तो मान लो दोस्तों पीडीएफ में यहाँ पे कुछ text है, ठीक है। तो इसको copy करने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे इस तरह क्लिक करके रखते हैं, जो text को हमको copy करना है उसी text, text का ऊपर इस तरह से क्लिक करके रखते हैं, उसके बाद इस तरह से हम लोग copy कर लेते हैं। लेकिन दोस्तों यही हम जब image में करना चाहते हैं तो नहीं होते हैं, ठीक है। तो एक image ओपन कर लेते हैं पहले, यहाँ पे देख लीजिए ये तो image है, ये जो image इसमें अगर हम इसका ऊपर ऐसे क्लिक करके रखेंगे तो ये copy नहीं होगा। लेकिन दोस्तों इसको copy करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, दो तरीका है इसको copy करने के लिए, तो आप लोग देखते रहिए किस तरह से आपको copy करना है। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगता है आप लोगों को तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, और चैनल में नया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखना, ठीक है। तो दोस्तों ये जो image है इसको image से जो text है इसको copy करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पहले आपको गूगल फोटोज में जाना पड़ेगा, ठीक है। गूगल फोटोज में जाने के बाद दोस्तों आपको फोटो, ये जो फोटो है, ये जो image है इसमें जो text है इसको आपको ओपन करना है, ठीक है। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, नीचे यहाँ से देख लीजिए दोस्तों, यहाँ से यहाँ, यहाँ पर एक ऑप्शन है लेंस, ठीक है। यहाँ पे लेंस वाला ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। लेंस वाला ऑप्शन में क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे एक text वाला ऑप्शन है, तो पहले आपको text वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे जो लाइन आपको copy करना है उसी लाइन का ऊपर इस तरह से क्लिक करके रखना है एक सेकेंड। उसके बाद इस तरह से आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं copy, यहाँ से आप लोग क्लिक करके सभी text को आप लोग copy कर सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग इस तरह से अगर किसी भी image में photo में जो text है आप लोग इस तरह से copy कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप लोग नॉर्मली photo का ऊपर क्लिक करके आप लोग आप जो text है इसको copy नहीं कर सकते। ये तो एक तरीके है दोस्तों, और एक तरीका है क्या है आपको पता है, यहाँ पे आपका फोन में ही एक ऑप्शन मिल जाएगा लेंस, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए यहाँ पे एक एप्लीकेशन मिल जाएगा लेंस, तो लेंस वाला ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जिस image को आपको copy करना है यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है, और सिलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, सेम तरीके से आपको क्लिक करके रखना है और copy में यहाँ पे देख लीजिए इस तरह से क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको text पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे थोड़ा सा वेट करिए क्योंकि दोस्तों मेरा यहाँ पे नेट थोड़ा सा स्लो है, देख सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ से क्लिक करके इस तरह से आप लोग copy कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इस यहाँ से copy पे क्लिक करना है, आपका जो text है ये copy हो जाएगा। तो यह दो तरीके से आप लोग अपना जो image में जो photo में जो text है उसको आप लोग copy कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताना। अच्छा लगता है दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, चैनल में नहीं आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।